नमस्कार सर, एक बार फिर से और नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है, जो कि नया लोकेशन भी है और नया वीडियो है। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छी और बहुत ही कम कीमत वाली बिकाऊ ज़मीन की मैं जानकारी लेकर आ गया हूँ। जी हाँ सर, थोड़ा आपको यहाँ पर मिट्टी डलवाना पड़ेगा। जी हाँ सर, थोड़ा सा मिट्टी डलवाना पड़ेगा तो आप यहाँ पर अच्छी फसल भी कर सकते हो और वो अच्छी फसल वैसे भी इसमें होती है। और यहाँ पर थोड़ा भट्टा के लिए मिट्टी निकाल दी गई है, तो यहाँ पर आपको थोड़ा दिक्कत हो सकता है। और यहाँ पर अगर आप तालाब बनवा कर काम करना चाहते हैं तो भी आपको किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि यहाँ पर जो है, यहाँ पर ज़मीन है सड़क के जस्ट बगल में है। और यहाँ पर अगर मिट्टी डलवा कर आप यहाँ पर कोई कंपनी वगैरह, कोई फैक्ट्री वगैरह खोलना चाहते हैं तो उसके लिए सबसे बढ़िया और सबसे अच्छी यहाँ पर आपको ज़मीन मिलने वाली है। तो चलिए वीडियो को शुरुआत करते हैं कि यह ज़मीन कहाँ की है और किस रेट में बिकाऊ है। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देर के। तो ये जो ज़मीन आप लोग देख रहे हैं, सबसे पहले इसका मैं राज्य बता देता हूँ, उसके बाद आपको तहसील बता देता हूँ और ज़िला कौन सा है यह भी बता देता हूँ। तो राज्य आपको इसका Uttar Pradesh मिल जाता है और इसका जो ज़िला है, ज़िला आपको सुल्तानपुर मिल जाता है। जी हाँ सर, ज़िला सुल्तानपुर है और राज्य इसका Uttar Pradesh है। और यहाँ पर अगर तहसील की बात करें तो कादीपुर इसकी तहसील है और इसकी जो ब्लॉक है, ब्लॉक कूड़े भार है। जी हाँ सर, सुल्तानपुर जैसे ज़िले में आपको बहुत ही कम कीमत में आपको यहाँ पर ज़मीन मिलने वाली है। थोड़ा आपको यहाँ पर मेहनत करके यहाँ पर जेसीबी लगवा कर यहाँ पर आपको बराबर करवाना होगा। और बाकी यहाँ पर आप देख सकते हैं जस्ट बगल में भट्टा है और तो भट्टे के लिए यहाँ पर मिट्टी निकाली गई थी और यहाँ पर थोड़ा जंगल टाइप का यहाँ पर एरिया है, तो आपको उस जंगल को यहाँ से जेसीबी से साफ़ करवाना होगा। और क्योंकि जंगल में आपको यहाँ पर कुछ घास मिल जाते हैं और थोड़ा पेड़ पौधे मिल जाते हैं, तो यहाँ पर अगर आप रोलर से अगर बराबर करवा लेते हैं तो आप यहाँ पर लाखों में ज़मीन इसकी बेच सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको बता देते हैं टोटल कुल कितना बीघा ज़मीन है। जी हाँ सर, कितना बीघा ज़मीन है, तो यह 651 बीघा ज़मीन है। जी हाँ सर, 651 बीघा यहाँ पर आपको ज़मीन मिल जाता है। और यहाँ पर आपको बता दूँ कि होने वाले फसलों के बारे में, तो यहाँ पर धान, गेहूँ तथा अन्य फसलें यहाँ पर पैदा कर सकते हो, जिसमें जिसमें देखा जाए तो आप यहाँ पर अभी देख रहे हैं बजरा बोया गया है। जी हाँ सर, बजरा बोया गया है। और यह वीडियो मुझे आया था लगभग एक महीने पंद्रह दिन पहले आया था, लेकिन मुझे थोड़ा और वीडियो आते हैं तो मेरे पास बहुत ज़्यादा वीडियो हो गए थे, तो यहाँ पर इस वीडियो को बनाना भूल गया था। तो मैं मालिक ने अभी मेरे पास मैसेज किया कि सर मेरी वीडियो को आपने अपलोड नहीं किया, तो मैं कोशिश करके यहाँ पर आपको वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। तो चलिए हम आपको बता देते हैं कि यहाँ पर मालिक का नाम क्या है।
जी हाँ सर, मालिक का नाम क्या है? तो मालिक का नाम है कृष्ण नारायण नारायण शर्मा। जी हाँ सर, कृष्ण नारायण शर्मा इनका मालिक का नाम है, जो कि यहाँ पर मुसलमान बस्ती भी है और यहाँ पर हिंदू की भी बस्ती है। तो यहाँ पर जो कि कृष्ण नारायण जो हैं शर्मा जो यह नाई जाति से बिलोंग करते हैं। जी हाँ सर, नाऊ जाति से बिलोंग करते हैं। और यहाँ पर आपको बता देते हैं, रोड के जस्ट बगल में है और यह कुछ काश जो आपको दिखाई दे रहे हैं, इसको थोड़ा आपको साफ़ करवाना होगा। अगर आप इसको साफ़ करवा देंगे तो बहुत ही महंगी यहाँ पर आप ज़मीन बेच सकते हैं। और यहाँ पर हम बात कर लेते हैं कि यहाँ पर मालिक किस रेट में ज़मीन को बेचने वाले हैं। तथा उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पर एक बीघा में कुल कितना बिस्वा होता है। तो यहाँ पर एक बीघा में आपको यहाँ पर अठारह बिस्वा मिल जाता है। जी हाँ सर, एक बीघा में आपको अठारह बिस्वा मिल जाता है। और मालिक जो हैं यहाँ के, इनके जो मालिक हैं, इनको थोड़ा पैसे की ज़्यादा ज़रूरत होने के कारण यह ज़मीन को अर्जेंट में सेल करना चाहते हैं। और यहाँ पर इसका जो प्राइस रखा गया है, जी हाँ सर, जो जो प्राइस रखा गया है यहाँ पर आपको चार हज़ार रुपये प्रति बीघा के हिसाब से रखा गया है। अगर आप इस ज़मीन को अपना बनाना चाहते हैं, यानी ख़रीदना आप चाहते हैं, तो इस ज़मीन को आप ख़रीद सकते हैं। तो चलिए आपको मोबाइल नंबर इन मालिक सब भाई साहब का दे देते हैं, जिससे आप इस ज़मीन को अपना बना सकते हैं। तो आप लोग मालिक का मोबाइल नंबर नोट कर लीजिए, nine four six one zero six two four four eight. तो यह मालिक का मोबाइल नंबर है, आप इस नंबर पे आप संपर्क कर सकते हैं। और हाँ, अब हमारे चैनल को अगर अभी तक से आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि हम यहाँ पर सस्ती ज़मीनों की जानकारी लेकर आते रहते हैं। हमारे चैनल से बहुत से लोगों ने ज़मीन को ख़रीद भी लिया है और जिन भाई साहब ने ज़मीन ख़रीद लिया है उनसे मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, अगर वो वीडियो देख रहे हैं तो हमारी तो कमेंट में आप बता सकते हैं कि सर मैंने ज़मीन को ख़रीद लिया है, क्योंकि बहुत से लोगों का विश्वास नहीं होता है कि हमारे चैनल से भी ज़मीन ख़रीदी जाती है। तो आप लोगों से यह मैं हाथ जोड़कर निवेदन करना चाहता हूं कि आप हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर दीजिए और जो जो ज़मीन खरीद लिए हैं वह कमेंट कर सकते हैं। और क्योंकि कमेंट करने के लिए आपसे किसी प्रकार का पैसा नहीं लिया जाता है। और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, क्योंकि हम आप लोगों के लिए हमेशा ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो सस्ती बिकाऊ ज़मीन का लेके आते रहते हैं। तो चलिए आप लोगों को फिर मिलते हैं एक और नए वीडियो में। तब तक के लिए आप लोग हमारे चैनल से जुड़े रहें और अपने दोस्त रिश्तेदारों में भी इस वीडियो को शेयर करें। अगर जो जानकारी अगर आपको अच्छी लगी है और जानकारी कुछ हमसे छूट गई है तो आप हमें कमेंट में कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।